नमस्कार दोस्तों, The Confidential में आप लोगों का स्वागत है। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं israel का nuclear program के बारे में और जानेंगे क्यों israel का nuclear program बाकी और nuclear program से अलग है एंड क्यों इतना ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। लेकिन वीडियो स्टार्ट होने से पहले आपको बता दूं कि यह मेरा पहला वीडियो होने वाला है, सो एडिटिंग इस वीडियो में आपको हाईएस्ट क्वालिटी का नहीं मिलेगा, लेकिन डेफिनेटली आगे जाके इम्प्रूव होगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को।
israel का nuclear program बहुत कॉम्प्लिकेटेड है क्योंकि israel का nuclear policy कुछ अलग ही रहा है। israel ऑपरेट करता है पॉलिसी ऑफ डेलिबरेट एम्बिग्यूटी में, मतलब israel हमेशा अपना nuclear program को सीक्रेट रखेगा, कभी खुल के नहीं बताएगा, कभी अपना nuclear program एक्सेप्ट भी नहीं करेगा या डिनाई भी नहीं करेगा। बाईस सितंबर उन्नीस सौ उन्यासी यू एस का वेला सैटेलाइट, जो कि खास न्यूक्लियर फ्लैशेस को डिटेक्ट करने के लिए बनाया गया था, इंडियन ओशन में दो सुपर ब्राइट फ्लैशेस डिटेक्ट किया। अगले दिन उस टाइम का U S president Jimmy Carter situation room में एक इमरजेंसी मीटिंग बुला लिया। मीटिंग में सबको कंफर्म थे कि ये एक न्यूट्रॉन बम था। न्यूट्रॉन बम एक छोटा न्यूक्लियर बम होता है जो कि न्यूट्रॉन रेडिएशन रिलीज करता है। सब कंफर्म इसलिए थे because इससे पहले भी वेला सैटेलाइट ने चालीस और फ्लैशेस को डिटेक्ट किया था एंड सारे के सारे न्यूक्लियर टेस्ट निकले। बट इस टेस्ट के पीछे रिस्पॉन्सिबल कौन था? एक ऐसा कंट्री जो उस टाइम टेक्नोलॉजिकली काफ़ी एडवांस था। पहले तो यू एस को लगा South Africa, because South Africa अपना nuclear program को लेकर बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टेड था, लेकिन साउथ अफ्रीका के पास टेक्नोलॉजी नहीं था। Then U S ने साउथ अफ्रीका के मिलिट्री एलाइज पर नज़र रखा एंड बहुत रिसर्च किया एंड एक नाम सामने आया, israel. बट israel इस टेस्ट को कभी कंफर्म नहीं किया। लेकिन अगर हम लोगों को israel का nuclear program के बारे में जानना है then हमें israel का हिस्ट्री में जाना होगा। नाइनटीन फोर्टी सेवन में यूनाइटेड नेशंस jews के लिए एक सेपरेट कंट्री बनाना चाहता था ब्रिटिश palestine में। फोर्टीन मई नाइनटीन फोर्टी एट में israel एक सेपरेट कंट्री बना। अगले दिन पंद्रह मई nineteen forty eight Egypt, Jordan, Syria and Iraq मिलके israel को इन्वेड किया। ये वार नौ महीने तक चला एंड आखिर में एक एग्रीमेंट के साथ खत्म हुआ। इसे अरब इजरायली वॉर भी कहा जाता है। एंड इस वॉर के बाद jews को पता चल गया था कि अपना एग्जिस्टेंस के लिए israel को डिफेंस एंड टेक्नोलॉजी के मामले में बहुत ही एडवांस होना पड़ेगा।
israel का पहला prime minister David Ben Gurion बहुत ही ऑब्सेस्ड थे nuclear program को लेकर, क्योंकि उन्हें लगता था कि israel का एक न्यूक्लियर पावर बनना jews के लिए सबसे बड़ा तरक्की है एंड सिर्फ nuclear weapons ही israel को फ्यूचर अटैक होने से बचा सकता है। नाइनटीन फिफ्टीज़ में israel एक न्यूली इंडिपेंडेंट कंट्री था, इसलिए उस टाइम israel के पास अच्छा खासा टेक्नोलॉजी भी अवेलेबल नहीं था। सो, एक nuclear program को स्टार्ट करना उस टाइम israel के लिए बहुत ही टफ था। नाइनटीन फिफ्टीज़ एंड सिक्सटीज़ में फ्रांस के साथ israel का बहुत अच्छा रिलेशन था। फ्रांस israel का लार्जेस्ट वेपन सप्लायर था एंड israel स्विस क्राइसिस में फ्रांस के साइड से वॉर भी लड़ा था। एक्सपर्ट्स के अकॉर्डिंग नाइनटीन फिफ्टी सेवन में फ्रांस एंड israel के बीच एक एग्रीमेंट साइन हुआ था, जिसके अंडर दोनों देशों ने मिलकर Negev nuclear research centre construct किया। जब इस फैसिलिटी को United States and Soviet Union के सैटेलाइट ने पकड़ा, तब israel इसे मैंगनीज प्लांट बताया। israel को उसका पहला न्यूक्लियर मटेरियल फ्रांस से मिला था, लेकिन सिक्स डेज वॉर के बाद फ्रांस israel को न्यूक्लियर मटेरियल सप्लाई करना बंद कर दिया था। Israel uranium oxide Argentina and South Africa से खरीदता था एंड हेवी वाटर नॉर्वे से। israel का nuclear program का बहुत सारा इंफॉर्मेशन Mordechai Vanunu ने लीक किया। Mordechai Vanunu न्यूक्लियर फैसिलिटी में एक टेक्नीशियन का पोस्ट में काम करते थे। नाइनटीन एटी फाइव में इन्होंने सीक्रेटली एक कैमरा लेके फैसिलिटी के अंदर चले गए एंड बहुत सारे पिक्चर्स क्लिक किए। उसके बाद इन्होंने अपना जॉब छोड़ के israel से बाहर चले गए। वनु ने largest British newspaper Sunday Times में एक इंटरव्यू दिया एंड नेगेव न्यूक्लियर फैसिलिटी का पिक्चर्स लीक किया। कुछ टाइम बाद वनु एक लड़की से मिला एंड दोनों मिलके इटली का ट्रिप प्लान किया। वनु को बाद में पता चला कि वो लड़की एक्चुअली में एक mossad एजेंट थी। वनु को अरेस्ट करके israel लाया गया एंड आखिर में अठारह इयर्स का सजा भी सुनाया गया। नेगेव न्यूक्लियर फैसिलिटी बहुत ही प्रोटेक्टेड प्लेस है। वहाँ हमेशा surface to air missiles and interceptor aircraft ready to fight mode में डिप्लॉय रहता है। नाइनटीन सिक्सटी सेवन में israel गलती से अपना खुद का Mirage F one S fighter aircraft को शॉट डाउन करके गिरा दिया, क्योंकि वो फैसिलिटी का बहुत करीब आ गया था। एंड नाइनटीन सेवेंटी थ्री में एक Libyan civilian aircraft nuclear facility का बहुत करीब आ गया था एंड उसे भी शॉट डाउन करके गिरा दिया गया था। माना जाता है कि israel के पास आज के टाइम में सेवेंटी फाइव से लेकर चार सौ न्यूक्लियर वॉरहेड्स है एंड इसमें हर कैटेगरी के न्यूक्लियर वॉरहेड्स इंक्लूड है, जैसे कि fission fusion large high yield से लेकर माइनेचर स्मॉल यील्ड तक। एंड आज के टाइम तो israel न्यूट्रॉन और एम वॉरहेड्स भी पॉजेस करता है।
israel के पास अभी बहुत ऑप्शंस है इन वॉरहेड्स को अपना टारगेट तक डिलीवर करने का। इनमें सबसे बेस्ट ऑप्शन है जेरिको बैलिस्टिक मिसाइल्स। israel तीन तरह का जेरिको बैलिस्टिक मिसाइल्स डेवलप किया है, Jericho one, Jericho two and Jericho three. इन तीनों में खाली रेंज का डिफरेंस है। नाइनटीन सिक्सटीज़ में बनाया गया जेरिको वन एक शॉर्ट रेंज मिसाइल है। जेरिको टू बनाया गया था नाइनटीन एटीज़ में और ये एक इंटरमीडिएट रेंज मिसाइल है। और रिसेंटली बनाया गया जेरिको थ्री एक इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है जो कि एशिया, अफ्रीका और यूरोप में कोई भी कंट्रीज को हिट कर सकता है। आज पूरा दुनिया मानता है कि israel एक न्यूक्लियर पावर कंट्री है, बट israel इस स्टेटमेंट को कभी एक्सेप्ट या डिनाई नहीं करेगा। अगर कोई इजरायली लीडर या डिप्लोमेट से पूछा जाए israel का nuclear program के बारे में, तो वो एक वेग स्टेटमेंट देंगे जो कि israel के एनिमीज के लिए और कंफ्यूजन क्रिएट कर देगा, और israel सिंपली यही चाहता है।
सो गाइस, आज का वीडियो इधर ही ख़त्म होता है। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आया। वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, because this is what I expect from you guys in return. Since ये एक नया चैनल है और ये मेरा पहला वीडियो था, मुझे पता है मैंने बहुत सारा मिस्टेक्स किया है। सो गाइस प्लीज़ कमेंट्स में थोड़ा फीडबैक दे दो। सो, अगर आप अभी तक इस वीडियो को देख रहे हो then thank you so much, I really appreciate it and until next time, bye.